देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है। When 3 gram of carbon is burnt in 8 gram of oxygen, 11 gram of carbon dioxide is produce. तो यहाँ पे बोला गया है अगर हम यहाँ पे 3 ग्राम carbon को बर्न करते हैं 8 ग्राम oxygen में, तो यहाँ पे हमें जो प्रोडक्ट मिलता है वो यहाँ पे 11 ग्राम carbon dioxide मिलता है। यहाँ पे पूछा है what mass of carbon dioxide will be form when 3 gram of carbon is burnt in 15 gram of oxygen. अगर यहाँ पे हमें कितना carbon dioxide मिलेगा जब हम यहाँ पे 3 ग्राम carbon को जलाएंगे 50 ग्राम oxygen में। Which law of chemical combination will govern your answer. तो यहाँ पे कौन सा law of chemical combination use हो रहा है वो भी हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं। पहला अगर यहाँ पे देखा जाए जो हमें गिवन है वो हम यहाँ पे लिखेंगे गिवन वैल्यू, ठीक है। अगर हम यहाँ पे carbon को बर्न कर रहे हैं, carbon को बर्न कर रहे हैं जिसका फॉर्मूला यहाँ पे सी होगा, प्लस यहाँ पे oxygen, तो यहाँ पे जो प्रोड्यूस हो रहा है वो यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हो रहा है, carbon dioxide. क्या प्रोड्यूस हो रहा है हमारा, carbon dioxide प्रोड्यूस हो रहा है। Carbon प्लस oxygen यहाँ पे क्या हो रहा है, बर्न हो रहा है, तो यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हो रहा है, carbon dioxide. तो carbon जो यहाँ पे कितने ग्राम में है, 3 ग्राम में है। Oxygen जो यहाँ पे है वो कितना यहाँ पे 8 ग्राम, और जो carbon dioxide प्रोड्यूस हो रहा है वो टोटल यहाँ पे कितना हो रहा है, 11 ग्राम हो रहा है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे पूछा क्या है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। What mass of carbon dioxide will be form when 3 gram of carbon is burnt in 15 gram of oxygen. अब यहाँ पे जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो यहाँ पे हम जो जलाएंगे वो यहाँ पे 3 ग्राम में carbon है, तो जो carbon है यहाँ पे, जो carbon है यहाँ पे सी, वो यहाँ पे कितना है, 3 ग्राम ही है, प्लस जो यहाँ पे oxygen है वो यहाँ पे 50 ग्राम हो गया। यहाँ पे जो oxygen है वो यहाँ पे कितना हो गया, 50 ग्राम हो गया। Oxygen यहाँ पे 50 ग्राम हो गया। और अब यहाँ पे भी बनेगा हमारा carbon dioxide, यहाँ पे हमारा carbon dioxide बनेगा प्लस oxygen बनेगा। प्लस oxygen क्यों बनेगा वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। प्लस oxygen, यहाँ पे हमारा O2 है ये, और यहाँ पे भी हमारा O2 होगा, और यहाँ पे ये हमारा CO2 है, ठीक है। तो carbon dioxide जो हमारा बनेगा वो हमारा 11 ग्राम ही बनेगा जो हमारा पहले वाले में बना था। और जो oxygen है वो हमारा यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ पे अगर देखा जाए तो 53, 53 में से 11 माइनस करते हैं, 53 में 11 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा हमारा, 42 ग्राम। देखा जाए पहले वाले में हमारा carbon 3 ग्राम था, oxygen 8 ग्राम था। ये हमारा यहाँ पे फुली यहाँ पे क्या होगा, रिएक्ट करेगा। तो फुली रिएक्ट करने के बाद 11 ग्राम यहाँ पे जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होगा carbon dioxide. जब यहाँ पे हम 3 ग्राम carbon तो हमारा सेम ही है ना, 3 ग्राम, 3 ग्राम के लिए सिर्फ यहाँ पे 8 ग्राम oxygen चाहिए, मतलब यहाँ पे 3:8 का फिक्स्ड प्रोपोर्शन है। 3:8 का यहाँ पे क्या है, फिक्स्ड प्रोपोर्शन है।
ठीक है, थ्री रेशियो एट का यहाँ पे क्या है, फिक्स्ड प्रोपोर्शन है। जब भी यहाँ पे जो बनेगा 11 बनेगा, 11 ग्राम का carbon dioxide. तो 3 ग्राम carbon के लिए सिर्फ यहाँ पे 11 ग्राम ही oxygen क्या होगा, यूज होगा। 11 ग्राम oxygen यूज होगा, सॉरी यहाँ पे 8 ग्राम ही oxygen यहाँ पे यूज होगा। तो यहाँ पे टोटल जो बनेगा हमारा 11 ग्राम का carbon dioxide बनेगा। जो बचा हुआ रहेगा वो हमारा यहाँ पे अनबर्न्ट oxygen रह जाएगा, जो यहाँ पे यूज ही नहीं होगा। ये हमारा यहाँ पे क्या होगा, यूज ही नहीं होगा, इसलिए यहाँ पे, यहाँ पे oxygen जो प्रोडक्ट साइड भी रहेगा। और इसमें जो लो यूज होगा वो यहाँ पे जो लो यूज हो रहा है वो यहाँ पे हो रहा है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। कौन सा लो यूज हो रहा है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, क्योंकि इसका जो प्रोपोर्शन होता है वो यहाँ पे क्या होता है, फिक्स होता है। जैसे कि यहाँ पे 3 ग्राम oxygen के लिए सिर्फ आठ, सॉरी तीन ग्राम carbon के लिए यहाँ पे सिर्फ 8 ग्राम oxygen चाहिए था, टोटल जो प्रोडक्ट बनता है 11 ग्राम। अगर यहाँ पे हम 3 ग्राम carbon को यहाँ पे कितना भी oxygen ले लें, अगर मैं यहाँ पे 100 भी लेता तो वो हमारा अनबर्न्ट ही रह जाता, मतलब वो यूज़ ही नहीं होता। तो यहाँ पे जो हमारा लॉ यूज़ होगा, law of constant proportion use होगा। कौन सा लॉ यूज़ होगा, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। और बाकी 42 ग्राम जो रहेगा वो अनचेंज रहेगा या अनबर्न्ट लिख सकते हैं। यहाँ पे मैं अनचेंज भी लिख देता हूँ उसको, ठीक है। ये दोनों में से कोई सा भी आप लिख सकते हो। होप आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।